आइए सुनते हैं पांचवें दिन की कथा स्कंद माता। स्कंद माता माँ दुर्गा के पांचवें स्वरूप को स्कंद माता के नाम से जाना जाता है। स्कंद अर्थात कुमार कार्तिकेय ये देवासुर संग्राम में देवताओं के सेनापति थे। इन्हें कुमार और शक्तिधार भी कहा गया है। मयूर की सवारी के कारण इन्हें मयूर वाहन भी कहा गया है। नवरात्रि में पांचवें दिन मन विशुद्ध विशुद्ध चक्र में अवस्थित होता है। आज ही भगवती व विग्रह स्कंद जी को बाल रूप में गोद में लिया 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 रहता है। स्कंद मातृ स्वरूपिणी देवी की चार भुजाएं हैं। वर्ण शुभ्र और आसन कमल है। इन्हें पद्मासन देवी भी कहा जाता है। सिंह इनका ही इनका भी वाहन है। नवरात्र पूजन के पांचवें दिन का बड़ा महत्व है। नवरात्रि पूर्व साधक संपूर्ण पूर्ण साध सावधानी के साथ उपासना की ओर अग्रह होता है। उन्हें उसे अपनी समस्त वृत्तियों को आस्था में बनाए हुए साधन के पथ पर आगे बढ़ना चाहिए। भगवती स्कंद माता की उपासना से भक्त की समस्त इच्छाएं पूर्ण होती हैं। मृत्यु लोक में ही से परम शांति और सुख का अनुभव होता है। मोक्ष का द्वार सुलभ हो जाता है। स्कंद माता की उपासना में बल रूप स्कंद भाव भगवान की भी उपासना हो जाती है। साधक को स्कंद माता का की उपासना की ओर की ओर विशेष ध्यान रखना चाहिए। सूर्यमंडल की अधिष्ठात्री देवी के कारण उपासक अलौकिक तेज प्राप्त होता है। अतः एकाग्र भाव से मन को पवित्र रख स्कंद माता की शरण जाना चाहिए। चंड मुंड वध। ऋषि बोले, तदनुसार शुंभ की आज्ञा अनुसार चंड मुंड आदि दैत्य चतुर्गिणी सेना के साथ अस्त्र शस्त्र से सन्नद्ध हो चल दिए और फिर हिमालय पर्वत के स्वर्णमय ऊंचे शिखर पर पहुंचकर उन्हें सिंह पर विराजमान देवी को देखा। वे मंद मंद मुस्कुरा रही थी। देवी को इस प्रकार मुस्कुराते हुए देख असुर धनुष और तलवार लेकर देवी के समीप आ तत्पर तत्परता से पकड़ते पकड़ने का प्रयत्न करने लगी। तब अंबिका उन शत्रुओं पर अत्यंत क्रोधित हुई। उस समय क्रोध के कारण उनका मुख काला पड़ गया।
ललाट की की भौहें टेढ़ी हो गई। तब वहाँ से तुरंत अत्यंत विकराल काली प्रकट हुई, जो तलवार और पाश लिए हुए थी। वे विचित्र खड्वांग धारण किए हुए और चीते के चर्म की साड़ी और नरमुंडों की माला से अलंकृत थी। उनके शरीर का मांस सूख गया था, केवल अस्थि पंजर मात्र शेष था। इससे वे अत्यंत भयंकर जान पड़ती थी। विशाल मुख से जीभ लपलपाते के कारण वे और भी डरावनी प्रतीत होती थी। उनकी आंखें भीतर की ओर धंसी हुई अंगारे के समान लाल थी। वे अपनी भयंकर गर्जना से संपूर्ण दिशाओं को गुंजा रही थी। बड़े बड़े दैत्यों का वध करती हुई वह कालिका देवी बड़े वेग से दैत्य सेना पर टूट पड़ी और उनका भक्षण करने लगी। वे पार्श्व रक्षकों, अंकुशधारी महावतों और युद्धाओं युद्धों और घंटाओं सहित कितनी ही हाथियों को एक ही साथ हाथ में से पकड़कर मुंह में डाल लेती थी। इसी प्रकार घोड़े, रथ और साथी सारथी सहित रथी सैनों को मुंह में डालकर अत्यंत भयंकर रूप से दांतों से उसे चबा डालती थी। किसी के बाल पकड़ लेती, किसी को गर्दन दबा देती, किसी को पैरों से दबोच देती तो किसी को छाती से धकेल कर मार डालती थी। वे असुरों द्वारा छोड़े गए अस्त्र शस्त्र को मुंह से पीस डालती थी। इस प्रकार काली के बल बलवान दुरात्मा दैत्यों की वह सारी सेना कुचल डाली, खा डाली और कितनों को मार भगाया। कुछ तलवारों का घाट उतार दिए, कुछ खड़गवाग से पीट दिए तथा कितनों कितने ही असुर दांतों से कुचल दिए। इस प्रकार क्षण भर में दैत्यों की वह सेना देवी ने मार गिराई। यह देख चंड उन अत्यंत भयानक काली देवी को की ओर दौड़ा और उधर महादैत्य मुंड ने भी भयंकर बाणों की वर्षा से हजारों बार चला बार चलाए हुए चक्रों से उन्हें भयंकर नेत्रों वाली देवी को ढांप दिया। वे अनेकों चक्र देवी के मुख के सम, समाते हुए ऐसा जाने पड़ता थे कि मानो सूर्य के अनेक मंडल बादलों के उदर में प्रवेश कर रहे हों। तब भयंकर गर्जना करने वाली काली ने अत्यंत शेष में भरकर रो रोष में भरकर भीषण अट्टहास किया। उस समय विकराल वदन के भीतर कठिनाई तक से दिखाई पड़ने वाली दांतों को प्रभास से वह अत्यंत उज्जवल दिख रही थी। देवी ने विशाल तलवार हाथ में लेकर हाँ हाँ का उच्चारण कर कर चरण चंड पर आक्रमण कर दिया। उसके बाल पकड़ लिए और पकड़कर उसी तलवार से उसका सिर काट डाला। चंड को मारा हुआ देख <clears throat> मुंड भी देवी की ओर दौड़ा। तब रोष में भरकर देवी ने उसे भी तलवार से मारकर ज़मीन पर गिरा <clears throat> गिराया। महापराक्रमी चंड मुंड के मारते ही बची हुई सेना भयंकर होकर भयंकर भयभीत होकर चारों ओर भाग गई। तब काली ने चंड और मुंड के सिर में ले चंडिका के पास जाकर भयंकर अट्टहास करते हुए कहा, देवी, मैंने चंड और मुंड नाम ये दो महापशु आपकी भेंट चढ़ाए दिए, चढ़ा दिए। अब इस युद्ध यज्ञ में शुभ और निशुभ का वध आप स्वयं करना। ऋषि बोले, आपने सम्मुख लाए गए चंड मुंड नाम महादैत्यों को देखकर कल्याणी चंडिका ने मधुर वाणी से, मधुर वाणी में काली से कहा, हे देवी काली के, क्योंकि तुम चंड मुंड को लेकर मेरे पास आई हो, इस कारण संसार में अब तुम चामुंडा के नाम से विख्यात होगी। जय माता की।